हेलो गाइज, what is up, कैसे हैं आप लोग, I hope आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे आज का वीडियो आप सभी लोगों के लिए बहुत ही जादा इंपोर्टेंट है ऐसा मैं सारी वीडियो में बोलता हूँ लेकिन आज का जो वीडियो वो सच में आप सब लोगों के लिए बहुत जादा इंपोर्टेंट है क्योंकि जिस टॉपिक पर मैं आज बात करने वाला हूँ वो टॉपिक, वो जो शब्द है, वो आपकी जिंदगी का एक बहुत बड़ा पार्ट बनने वाला है ग्रोमिंग Goram तो सबसे पहले बात करते हैं कि वो ट इस ग्रोमिंग Шब्द होता कै I know आपने काफी सारे वीडियो शायद देख भी लियोंगे और काफी कुछ आप लोगों को पता चल भी चुका होगा और काफी लोगों को पता होगा भी ओलरडी कि What is grooming? अगर मैं आपको simple भाषा में बताओ Grooming basically होता है आपने आपको एक presentable look देना Now अलग-अलग जगाओं में presentable look differ कर सकता है चाहे आप अगर fashion industry में हो चाहे आप किसी और industry में हो हर जगे आपका presentable look अलग होता है उसी तरीके से hospitality industry का presentable look आपको मैं आगे अभी बताने वाला हूँ तो यार hospitality industry का जो presentable look होता है जो basically grooming होता है उसमें बहुत सारे चीज़ें आती है तो यार सबसे पहले मैं बात कर लेता हूँ अभी boys की boys लोगों को grooming में क्या-क्या चीज़ें करनी पड़ेंगी क्या rules follow करने पड़ेंगे, क्या चीज़ें follow करने पड़ेंगे short यानि कि आपके side से आपके ear पे बाल नहीं touch होने चीज़े पीछे अगर मैं बात करों तो आपके बाल जो है वो collar पे touch नहीं होने चीज़े जो आपकी shirt होती है shirt का collar होता है उस पे आपके बाल touch हो रहे हैं तो यानि आपका teacher पकड़ के आपको भार कर देगा उसके बाद आती है सबसे जो बहुत ज्यादा question मुझे काफी पार पूछा गया है beard तो भाई beard नहीं रख सकते हैं आप I'm sure आप मैंसे काफी लोगों की आती भी नहीं होगी अभी डंग से सकते हैं but that too depends कि आपका hotel आपको allow करेगा की नहीं बागी कुछ एक ऐसे hotels भी हैं जहां पे आप अपना funky look रख सकते हो लेकिन वो कौन से hotels हैं उनके बारे में कभी और बताऊंगा फिलहाल मैं बात कर लेता हूं कि और क्या चीजें आप नहीं कर सकते हो यहां पे कई लोगों के आपके बाल जो है आपने spikes बना दिये हैं कुछ भी कर दिया इस तरीके का allowed नहीं होता है आपको प्रॉपरली अगर आपने शॉर्ट भी करेवें यूप टू कॉम इट प्रॉपरली ऐसे नहीं कि भाई यह शैवी लुक लेके आगए hotel industry में आपको gentleman दिखना है cool dude नहीं तो इस चीज का आपको ध्यान रखना पड़ेगा तो I know कई लोग अभी मुझे बोलने वाले कि तुमने खुद तो beard रखी वियो और तुम दूसरों को बोलो कि beard is not allowed और इस तरीके की बाते कर रहे हो तो भाई आपको और वीडियो देखनी पड़ेंगे मेरी अगर आपने अब तक नहीं देखी है तब आपको पता चलेगा कि why I've kept my beard और मैं आखिर क्या कर रहा हूँ अब बात कर लेते हैं girls की तो girls को क्या grooming follow करनी पड़ेगी सबसे पहले बात कर लेते हैं उनके hairs की तो देखो अगर आपके shoulder level से ज़्यादा बड़े hairs हैं तो आपको bun बन बनाना पड़ेगा यानि जुडा बनाना पड़ेगा proper और बता भी निया क्या क्या चीजें होती हो वो सब चीजें लगाते हो मुपे that is not allowed आपको बहुत ही ज्यादा light makeup करना होगा in hotels you have to keep light makeup जिस भी आप department में रहे हर department में आपको बिलकुल light makeup करना होगा तो यार जो आप वो ब्राइट कलर की lipsticks वगरा लगाते हो आई-लाइनर और पत हम बात करते हैं कुछ उन पॉइंट्स की जो कि boys और girls दोनों के common होते हैं और उनको सब को follow करना पड़ेगा तो सबसे पहला और सबसे important है नहाना पड़ेगा तो यार यह कोई मजाक नहीं है actually में यह आपको नहाना बहुत ज़्यादा जरूरी है अब मैं यह चीजें क्यों क को लेंगे भाई हमको पताया नहाना होता है लेकिन बहुत ज्यादा important है because I know बहुत सारे लोग almost 80-90% जितने भी आप लोग है आप नहाते हो रोज नहाते हो लेकिन कुछ लोग कुछ लोग जो होते हैं वो लोग नहाने को थोड़ा सा skip कर जाते हैं चाहिए एक दिन छोड़ के नहारे हैं या कैसे भी तो वो लोग ये चीज नहीं कर सकते हैं अभी उसके बाद सबसे important होता है कि आपकी dress जो होती है वो हमेशा clean रहनी चाहिए whether it be sari हो चाहिए वो आपका shirt pant हो suit हो कुछ भी हो जो भी आपकी dress है वो एकदम clean होनी चाहिए साथी साथ well iron होनी चाहिए क् अगर ये भी नहीं होगा तो ये समझ लीजे कि आप class से बाहर हो जाएंगे एक बारी को school में भी आप इन सब चीजों से बच जाते रहोंगे लेकिन college में especially hotel management college में आप इन चीजों से बच नहीं सकते हो यानि अगर आपने ये rules follow नहीं करें तो भाईया आप class से बाहर हो तो वो सारी चीजे नहीं होनी चीए आपको बहुत ही जादा light perfume यूज करना है अगर आप यूज करते हो तो साथ ही साथ जो आप pants वगरा पहनते हैं उनको please नीचे से narrow मत करवा देना ये मैंने बहुत students को देखा गलती कर देते हैं उसके बाद उनके teacher रोज उन्हें डाटते रहते हैं रोज उन्हें डाटते रहते हैं और बाद में फिर से pants को change करना पड़ता है pants narrow मत करना whether it be girls boys कोई भी हो आपकी जो standard size वाली pants आपको मिलेंगी उसी में रहना narrow मत करवाना short मत करवाना कई लोग मैंने देखे हैं कि आधी आधी उसको capri बना लेते हैं इतनी इतनी तो वो मत करना प्लीज अगर यह साब आप करोगे तो आपके teacher आपको allow नहीं करेंगे class में जो आपको dress मिल रही है उस ही हिसाब से आपको पहनना होगा तो यह सारे थे आपके grooming के part की जो आपको follow करने अब बात आती है कि why grooming is important in hospitality industry तो इसका simple सा answer है देखो यार आप सीदी सी बात आप करने वाले हो काम five star deluxe properties में luxury properties में बड़ी बड़ी properties में तो वहाँ पे आपने एक चीज देखी होगी अगर आपने internet पे वीडियो देखे होगा कभी आप गए हो तो आपको पता होगा कि हर एक चीज को properly एक एक जगे में well stack करके बहुत properly रखा जाता है कहीं भी आपको dust भी नहीं दिखेगा तो यार एक चीज बताओ आप इन चीजों को properly कैसे रखोगे जब आप खुद को ही clean नहीं रख पा रहे हो तो सबसे बड़ी important चीज होती कि सबसे पहले आपको खुद को clean रखना है उसके बाद ही आप चीजों को clean रख सकते हो इसलिए आपको सबसे पह बाद भी तो यह strictness हो सकती है मतलब आप college खतम कर दो उसके बाद आपको hotel में इतना strictness रख सकते हैं तो यार एक चीज में आपको बता दूए जो तीन साल होते हैं जिन तीन सालों में आप यह सब चीजें सीख रहे होते हो उस समय में अगर आप अपनी ग्रूमिंग की बनाना है किस तरीके से अपने body order ना है बिलकुल भी वो सारी चीजें आपको करनी पड़ेंगे अगर आप यह सब आप नहीं करते हो अभी से follow तो फिर क्या होता है कि जब आप hotel में जाते हो और इन चीजों को follow करना शुरू करते हो वहां पे तो strictness होगी ही होगी भले hotel management college मे इतना ना भी हो लेकिन hotel में यह सब strictness होगी ही होगी वहां पे आपका senior आपको नहीं छोड़ेगा अगर आपने यह सब चीजें follow नहीं करी होगी तो तब क्या होता है कि अगर आपने यह सब चीजें follow पहले से नहीं करी है आपने way of life नहीं बनाई है अपनी आदत नहीं बना तो जब आप इन चीजों पर ध्यान देते रहोगे तो अपने काम पर कप ध्यान दोगे तो इसलिए गाईज अभी से अगर आप इन सब चीजों की आदत बना लेंगे तो बाद में आपको बिलकुल भी दिक्कत नहीं आईगी तो आप लोगों को पता चल गया होगा कि अब ग्रूमिंग क्या होती है क्यों यह होस्पिटालिटी इंडस्ट्री में इतनी ज्यादा इंपोर्टेंट है और अब मैं आपको बताने वाला हूँ कुछ ऐसे प्रॉडक्ट्स कुछ ऐसी चीज़ है जो कि अगर आप लोगे या अपने पास रखोगे तो आप definitely आपको help मिलेगा ग्रूमिंग में तो यारी जो दो तीन चीज़े में आपको पताने वाला हूँ यह mostly boys के लिए है girls के लिए एक आधी चीज़ी है because you know girls को अपना ध्यान रखना आता है उनको पता होता है कैसे अपना ध्यान रखना है लेकिन boys या boys के लिए एक चीज़ी recommend करना चाहूँगा वो है यह roll on सबसे बढ़िया है I know girls में काफी लोगों ने use किया होगा even boys में भी कुछ लोगों ने use करा होगा यह बहुत ही अच्छा है इसके बारे में मुझे पता चला था 2015 में 2015 में मिले को ऐसे पता चला कि मैं उस समय गल्फ देफिनेटली आपका body odor होने का बहुत ज्यादा chances हैं तो यह आपको अभी से लेना पड़ेगा लेना चाहिए मेरे साब से हमारा जो काम होता है वो क्या होता है कि थोड़ा बहुत physical work है हम लोगों को इधर से अधर दोड़ना भागना पड़ता है अपने काम पे तो definitely आपको स्वेटिंग होगा तो स्वेटिंग से स्मेल ना आए उसके लिए आप दोई काम कर सकते हैं एक तो अंडर राम को क्लीन रखी है दूसरी चीज क्या होगी कि आप इस रोलाउन को यूज़ कर लीजिए और डेफिनेटली आपको बहुत इससे फायदा मिलेगा second product जो boys के फायदे मंद रहने वाला है लेकिन जिनकी थोड़ी भी hard beard आती है जिनको थोड़ी भी अच्छी खासे beard आती है तो वो लोग राधर देन ट्रीमर ट्रीमर ले सकते हैं मतलब जैसे कभी चुटी हो पए गए तो अपने हिसाब से अपने आप बीर्ड कर सकते हो लेकिन जब आ अच्छा यूज़ करना और मार्क 3 टर्बो जिलेट मार्क 3 टर्बो इस वन अफ़ बेस सबसे मतलब एक तरीके से वन अफ़ बेस में इसलिए होगा क्योंकि जादा एक्सपेंसिव भी नहीं है लेकिन चलता भी बहुत अच्छा है यानि कि जो आपकी तरीके की प्योड़ी उसमें आराम से वो काफी दिन चल जाएगा एवन महीने बर तक चल जाता है अगर आपको बहुत लाइट वियर्ड आती है और वो बहुत अच्छी शेविंग करता है आपको बार बार खुरचने की जुरत नी पड़ेगी क्यूंकि अगर आप छोटे मोटे ब्लेड लेंगे तो ये चीज़ ध्यान रखना आप बार बार शेविंग करोगे उससे एक तो आपके निशान पड़ेंगे ब्राउनिंग आईगी थोड़ी बहुत जो ग्रीनिश कलर आता है वो आने लगता है और अदरवाइस क्या होगा आपके चेहरे पे थोड़े से भी दाने वगरा पि इसक्रिप्शन में भी मिल जाएगा वहाँ पर जाके आप चेक आउकreibt वहां प्रिस में जाएगा जला जादाव जानी रहे लेकिन फिर वह以前 ले थाप क्या ओम्धर सकता हैं जी तो नीचे अभी करोगे तो जादा फाहिदा है बिकॉझ अभी आदत बनाओं इन सारी चैजह की आदत बनेगे और अपनी ग्रूमिंग आप प्रॉपरली रख पाओगे त्यारे आई होप आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब करके जरू जाना आगे बहुत सारी इंफॉर्मेटिव वीडियो आने वाली हैं तो प्लीज दूर सब्सक्राइब थैंक यू सो मच्छ आइव नाइस डे बाई